फिर सरकार कान खोल कर सुन ले, वे यात्री भी यही है और वे ट्रैक्टर भी यही है, वे कोई किराए के नहीं आए। कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ वहां पे।
कोई अफसोस नहीं। तीन सौ चौरानवे पुलिस वाले जख्मी हुए वहां पर, वहां लठ बजे, तलवारें चली।
कहाँ है? नहीं नहीं नहीं, कुछ नहीं हुआ वहां पर।
तो अब धीरे-धीरे rakesh tikait के असली मंसूबे सामने आने लगे हैं। kisan andolan के नाम पर जो rakesh tikait ने अपना राजनीतिक उल्लू सीधा किया है वो कोई अचानक नहीं देखने को मिला है। हम पहले दिन से कहते आ रहे हैं कि ये फर्जी kisan andolan है, इसमें किसान नहीं बल्कि आंदोलन जीवी हैं जिनका काम केवल सरकार का विरोध करना है, देश के टुकड़े करना है। और इसी आंदोलन में हमारे कुछ असल किसान भाइयों को बरगला कर मिला लिया गया है। लेकिन अब rakesh tikait के चेहरे से पर्दा हट चुका है और नेता बनने के लिए उसने जो ये आंदोलन की साजिश रची थी, उस आंदोलन का असली मकसद अब सबके सामने आने लगा है। आज की ये वीडियो केवल उन लोगों की आंखें खोलने के लिए है जो rakesh tikait का अब तक ये सोचकर साथ देते आए हैं कि ये हम किसानों के लिए खड़ा हुआ है। बाकी जो किसान है ही नहीं और पिकनिक मनाने के लिए इस आंदोलन में चार महीने से मुफ्त की रोटियां तोड़ रहे हैं, पिज्जा खा रहे हैं और बादाम शेक पीकर सेहत बना रहे हैं, आप लोग अपने काम पर लगे रहो, क्योंकि आपको वैसे भी इस बात से मतलब नहीं है कि आंदोलन के पीछे आखिर षड्यंत्र क्या रचा जा रहा है। तो हजारों बार rakesh tikait इस बात को बोल चुके थे कि वो राजनीति करने नहीं आए हैं, ना वो कभी राजनीति में उतरेंगे। लेकिन इस नौटंकी इंसान का यू टर्न तो देखिए, एक महीने के अंदर ही इसके अंदर के नेता बनने के अरमान फिर जाग उठे। और जाग क्या उठे, ये तो शुरू से ही इसका मकसद था। तो ये जनाब माइक पर चिल्ला चिल्ला कर बोल रहे थे कि मैं राजनीति में कभी नहीं आऊंगा, और अब ये बोलते हैं ये BJP को जीतने नहीं देंगे। ये वही शख्स है जिसने जून जुलाई में कहा था कि आज इस किसान बिल के आने से महेंद्र टिकैत की आत्मा को शांति मिल गई होगी। और उसके कुछ ही दिन बाद जब टुकड़े गैंग ने इसकी जेब गर्म कर दी तो इसने यू टर्न लेते हुए सरकार को इसी कानून के लिए घेरना शुरू कर दिया। अब ये बिन पैंदी का लोटा पहुंचा है बंगाल, जहां इनका स्वागत करने के लिए पहुंचती है टीएमसी की एमपी डोला सेन।
मैं डोला सेन हूँ, एमपी राज्यसभा। तो here I am, disciple of Mamata Banerjee. Mamata ji तो खुद नहीं आ पाए, इसीलिए ममता बनर्जी को इनकी बहुत आभारी है, आप इधर आए हैं। आपको welcome करते हैं हम बंगाल में, कलकत्ता में।
अब आप सोचिए कि आखिर कब इस मौका परस्त इंसान rakesh tikait ने किसानों के लिए शुरू किए गए आंदोलन को BJP को हराओ आंदोलन बना दिया। मैंने पहले भी एक वीडियो में कहा था कि जब टुकड़े गैंग के मेंबर्स किसी के समर्थन में उतरते हैं तो समझ जाओ कि जिसका ये समर्थन कर रहे हैं उसकी सोच देश के लिए अच्छी नहीं होगी, तभी ये सारे गीदड़ों की फौज इकट्ठा होकर उसे गोद में बिठा लेती है। और इस बार इन्होंने गोद में बिठाया है rakesh tikait को। इस आंदोलन में खालिस्तानी थे, अनुराग कश्यप और सुअर भास्कर जैसे लेफ्टिस्ट थे, महाराष्ट्र के टुकड़े गैंग के लोगों का समर्थन मिल रहा था। संजय राउत जैसे लोग उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे थे। मीडिया में रवीश कुमार, अजीत अंजुम टाइप के पक्के वाले लेफ्टिस्ट इनको खुलकर समर्थन कर रहे थे। जेएनयू का जो एक लेफ्टिस्ट स्टूडेंट का तबका है वो बकायदा पैम्पलेट छपवा कर इस बिल के खिलाफ दिल्ली के गांव में जा जाकर पर्चे बांटकर इस बिल को लेकर भड़का रहे थे लोगों को। हालांकि दिल्ली के गांव के किसानों ने उन्हें सबक सिखाते हुए बाहर का रास्ता दिखा दिया। आखिर kisan andolan के नाम पर आंदोलन करने वाले क्यों BJP को हराने का षड्यंत्र रच रहे हैं? क्यों वो कहते हैं कि वो BJP को जीतने नहीं देंगे? इसका मतलब एकदम स्पष्ट है, 80 करोड़ की संपत्ति वाले इस गरीब किसान Rakesh Tikait की महत्वाकांक्षा बहुत ज्यादा है। दो बार इलेक्शन में अपनी जमानत जब्त कराने के बाद इसे ये सही मौका मिल गया जहां ये राजनीति में अपना नाम बना सके। भला इसका बंगाल में जाने का क्या मतलब है? सिर्फ इसलिए कि वहां इलेक्शंस हो रहे हैं कि चलो वहां जाके लोगों को भड़काते हैं BJP के खिलाफ। अच्छा, सबसे बड़ी बात यह भी है कि हम हमारे जैसे लोग ही सिर्फ क्यों इस पर बोल रहे हैं? अगर आप सच्चे राष्ट्रवादी हो और फिर भी इस जैसे के समर्थन कर रहे हो तो फिर आप अपना दिमाग क्यों नहीं लगा रहे हो कि हम जिसका समर्थन कर रहे हैं वो किस प्रकार से हम ही लोगों का इस्तेमाल करके अपना राजनीतिक मार्ग बना रहा है। और उससे भी बड़ी बात कि सरकार क्या कर रही है और क्यों चुप बैठी है। 26 जनवरी पर तिरंगे का अपमान करने के बाद भी ये Rakesh Tikait और इसके गुर्गे खुले कैसे घूम रहे हैं? कुछ एक गिरफ्तारी के मामले सामने आए थे, उसके बाद खत्म क्यों कर दिए गए? इस Rakesh Tikait को इतनी छूट कैसे दे रखी है कि इतना सब हंगामा मचाने के बाद भी ये खुलेआम घूम रहा है, आंदोलन कर रहा है। एक न्यूज चैनल पर ऑन कैमरा इसने कहा है कि वो 26 जनवरी वाले लोग और वो लाखों ट्रैक्टर कहीं नहीं गए हैं, वो अब भी वहीं हैं। ये साफ-साफ शब्दों में धमकी दे रहा है कि हमारा कहना नहीं माना तो 26 जनवरी वाली घटना फिर से दोहराई जा सकती है। बेशर्म बना ये Rakesh Tikait कैसे कहता है कि आखिर 26 जनवरी को कुछ हुआ ही नहीं है।
पच्चीस लाख आदमी थे हमारे, चार लाख ट्रैक्टर थे। वे चार लाख ट्रैक्टर फिर यही हैं, वे आदमी फिर यही हैं। फिर सरकार कान खोलकर सुन ले, वे आदमी भी यही हैं और वे ट्रैक्टर भी यही हैं, वे कोई किराए के नहीं आए।
तो मतलब 26 जनवरी को जो हुआ उसका कोई अफसोस नहीं है आपको?
मतलब छब्बीस जनवरी का मतलब फिर वही है, कोई अफसोस नहीं है हमको, कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ वहां पे।
कोई अफसोस नहीं। तीन सौ चौरानवे पुलिस वाले जख्मी हुए वहां पर, वहां लठ बजे, तलवारें चली।
कहाँ है? नहीं नहीं नहीं, कुछ नहीं हुआ वहां पर।
इसे तिरंगे का अपमान कोई बड़ी बात नहीं लगती। साढ़े तीन सौ जवानों को भगा भगा कर मारा, दीवार से लटका के मारा, गड्ढे में धकेल के मारा, और Rakesh Tikait कहता है कुछ हुआ ही नहीं है 26 जनवरी को। ऐसे इंसान को इतना सब करने के बाद भी अगर हर वो मौका मिल रहा है जो उसे नहीं मिलना चाहिए, जैसे आंदोलन करने का, अब भी लोगों को भड़काने का, देश का माहौल खराब करने का, तो ये केंद्र सरकार की कमजोरी है, मोदी जी की कमजोरी है। और अगर मोदी जी इस पर कोई ठोस कदम नहीं उठा पा रहे हैं तो हम केवल लोगों को समझा ही सकते हैं। सरकार ही अगर इन जैसों को श्रेय देगी तो हम कब तक इसके खिलाफ लड़ते रहेंगे। इस फर्जी kisan andolan पर यह मेरी आखिरी वीडियो होगी, अनलेस की कोई बड़ा मुद्दा सामने नहीं आता। और ऐसा भी नहीं है कि इस पर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं बन पाएगी, सब हो सकता है, ये आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं और सरकार भी। लेकिन अगर इन्होंने खुद Rakesh Tikait जैसों को आश्रय दिया हुआ है तो आगे कुछ कहना मैं जरूरी नहीं समझता। जय हिंद, वंदे मातरम।